दोस्तों, इस वीडियो को देखकर आप गाड़ी के ख़राब हॉर्न को आसानी से रिपेयर कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो चलिए शुरू करते हैं। हॉर्न कोई सा भी हो, आसानी से रिपेयर हो जाता है। कार का हो, बस का हो, ट्रक का हो या फिर स्कूटी, स्कूटर, बाइक, कोई सा भी हो, ठीक है। लेकिन एक शर्त है कि हॉर्न वो खुलने वाला होना चाहिए। हॉर्न दो टाइप के आते हैं, एक कंपनी का होता है बिल्कुल पैक आता है, और एक स्क्रू वाले आते हैं जो कि आसानी से खुल जाता है। आप उनको भी अगर खोल के करना चाहें तो कर सकते हैं। पूरा तरीका एक ही होता है, हॉर्न के अंदर जो सिस्टम होता है बिल्कुल एक सा ही होता है। बट स्क्रू वाला इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि उनको खोलना ईजी रहेगा आप लोगों के लिए। सबसे पहले आपको इसको चेक करवाता हूँ। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, जब इसकी आप ऑन टेबल टेस्टिंग करते हैं तो उसको 12 वोल्ट 2-3 एम्पियर से ज़्यादा चाहिए रहता है। तो मैं इसको डीसी पावर सप्लाई से पावर दूंगा और 12 वोल्ट और 6 एम्पियर पे फ़िलहाल मैंने सेट करा है। तो आपको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। मल्टीमीटर को रखा है और मल्टीमीटर पे आप देख सकते हैं इसकी वोल्टेज कितना बन रही है। हमने इसको 12 वोल्ट दिया है और इसमें प्लस माइनस का कोई झाड़ नहीं रहता। आप इसको कैसे भी उल्टा सुल्टा कनेक्ट कर लो, बिल्कुल चलता है, क्योंकि इसके अंदर सिर्फ एक कॉइल होती है और कोई भी ऐसा सर्किट नहीं होता है जो कि गलत कनेक्शन से ख़राब हो जाए। जैसे स्पीकर काम करता है ना, वैसे ही ये भी काम करता है, बट स्पीकर और इसमें एक अंतर होता है, इसके अंदर मैग्नेट नहीं होता है और इसके अंदर पर्दा, स्पीकर की तरह नहीं होता है, इसमें मेटल का पर्दा होता है। चलिए अब फटाफट से इसको मैं ओपन करता हूँ। तो फाइनली यहाँ पर एक खुल चुका है। पहले सभी पार्ट्स इसके अलग-अलग कर लेता हूँ। ये इसका है शायद इधर के, और बाकी इसके स्क्रू वगैरह सब कुछ अलग-अलग रख लेता हूँ, बाद में मिक्स ना हो, क्योंकि अंदर भी इसके बहुत सारे स्क्रू हैं, इसको खोलना पड़ेगा। अब यहाँ पर हॉर्न के अंदर होता क्या है, सबसे पहले आप देखिए, ये तो एक साउंड को है ना एम्पलीफाई करने के लिए अलग से यहाँ पर ये प्लास्टिक लगाया गया है, ताकि साउंड थोड़ा सा इसमें मोटा पतला आए, मोटा आए, पतला नहीं बल्कि मोटा आए, बस टाइप का, ठीक है। अब यहाँ पर ये मेन हॉर्न है और ये इसका ऊपर का पर्दा है। स्पीकर के ऊपर आपने देखा होगा वो पर्दा अलग होता है, इसके अंदर पर्दा ये वाला होता है। बनावट दोनों की एक ही जैसी है हॉर्न और इसकी, बट स्पीकर के अंदर आपको मैग्नेट मिल जाएगा, इसके अंदर मैग्नेट नहीं होता है। मैग्नेट यहाँ पर इस कॉइल पे अगर आप इधर पे है ना, जब 12 वोल्ट देंगे तो ये मैग्नेट की तरह बिहेव करता है। वैसे परमानेंट मैग्नेट नहीं रहता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये तो स्क्रू ड्राइवर के आगे मैग्नेट है इसलिए वो कर रहा है, बाकी आप यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी ऐसा मैग्नेट नहीं है। जब इसमें करंट देते तब जाके मैग्नेट बनता है। ये तो रही इसकी संरचना। अब यहाँ पर ख़राब किन किन जगहों से होता है और इसके अंदर क्या क्या ऐसी चीज़ें होती हैं जो ख़राब होती हैं अक्सर।
चलिए सबसे पहले मैं इसको ओपन करता हूँ। और दोस्तों हमारे चैनल पर गाड़ी के डिजिटल मीटर की रिपेयरिंग भी सिखाई जाती है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि पल्सर की है और अपाचे की है और भी बहुत सारे गाड़ी की डिजिटल मीटर की रिपेयरिंग सिखाई जाती है। और साथ में फ्यूल इंजेक्टर और फ्यूल पंप, बहुत सारे वीडियोज़ मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, उनको देखकर भी आप सीख सकते हैं। यानी कि व्हीकल की भी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो पे मिलेगी। जो व्हीकल व्हीकल के अंदर जो बी एस सिक्स के अंदर आ रही है ना चीज़ें, वो सब देखने को मिलेंगी। पहले इसमें सभी चीज़ें मैं ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। इसके सभी पार्ट्स को ओपन कर लेता हूँ और स्टार्टिंग से मैं आपको बताऊँगा। जो चीज़ खुलने लायक है उसको मैं खोलूँगा। देखिए स्क्रू वाले हॉर्न की ये बड़ी खास बात होती है कि वो वो रिपेयर हो जाता है, कभी ख़राब नहीं होता, उसको आप हज़ार बार रिपेयर कर सकते हैं बिल्कुल। अब यहाँ पर इसको भी खोलूँगा। ये स्क्रू है ना, ट्यूनिंग के लिए होता है, मोटी पतली साउंड के लिए होता है। आपने अगर कभी इस स्क्रू के माध्यम से ट्यूनिंग करी है तो बताना ज़रूर, किस किस ने इस अपने हॉर्न की ट्यूनिंग करी है इससे, ठीक है, बताना ज़रूर। ये देखिए जो भी चीज़ें आप खोल रहे हैं ध्यान रखना, लगाना भी आपने उसी तरीके से है। मैं तो भाई डेली का काम है मेरा, हर हफ्ते महीने में आते रहता है हॉर्न का रिपेयरिंग का, ठीक है। तो मुझे पता है कि यार खोलना कैसे, लगना कैसे है, तो आप भी ध्यान रखें भाई खोलना कैसे, लगना कैसे है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इसको भी निकालना चाहूँगा। देखिए इसके सारे पार्ट्स मैंने अलग कर लिए हैं। अब यहाँ पर कुछ भी नहीं बचा, सिर्फ एक कॉइल बची है इसके अंदर। यहाँ पर सबसे पहले आपको दिखाऊं तो ये जो इसमें आप देख सकते हैं, ये कॉइल जो है ये इसमें एल्यूमिनियम की इस्तेमाल करी गई है। वैसे कॉपर की होनी चाहिए थी, कॉपर है ना, कॉपर की लॉन्ग लाइफ होती है। कॉपर कॉस्टली होने की वजह से आजकल सभी मोटर्स में और हॉर्न में है, भले ही जहाँ पर कॉइल लगनी है, ट्रांसफॉर्मर्स में है, तो एल्यूमिनियम की ही डाल देते हैं क्योंकि ये सस्ती होती है aluminium. But aluminium long life नहीं होती इसकी, ये बहुत जल्दी ये थोड़ा सा है ना नमी के कांटेक्ट में आने से एल्यूमिनियम ख़राब हो जाता है। चलिए सबसे पहले हम इसकी टेस्टिंग करेंगे। इसमें जो कॉइल लगी है, कॉइल किस कंडीशन में है देखेंगे, क्योंकि मेन सबसे बड़ा और सबसे मुख्य पार्ट यही होता है जो कि आपके हॉर्न को हॉर्न को जो है ना बनाता है। जैसे स्पीकर में कॉइल का सबसे बड़ा रोल रहता है, इसमें भी ये कॉइल का सबसे बड़ा रोल रहता है। तो कॉइल को टेस्ट करेंगे सबसे पहले। ओ परफेक्टली कॉइल बिल्कुल सही है। और कुछ हॉर्न ऐसे होते हैं जो यहाँ पर आ, यहाँ पर है ना, यहाँ पर एक कार्बन वगैरह इसमें लगा हुआ है। ये देखिए इसमें कार्बन वगैरह लगा है, ज़्यादा तो नहीं, हल्का फुल्का लगा हुआ है, फिर भी हम इसको स्क्रैच करके सही करेंगे। तो इसको भी आप है ना, यहाँ पर कभी-कभी कार्बन लग जाता है, इसको भी आप स्क्रैच कीजिए। और ये कुछ इस तरीके से कनेक्ट था, तो यहाँ पर भी जंग लगा है, इसको भी हम साफ़ करेंगे। तो आपने कभी ऐसी वीडियो देखी जिसमें आपको डिटेल से बताया गया हो? कमेंट करके बताना। हमारे चैनल पर जो भी चीज़ें सिखाई जाती हैं बड़ी डिटेल से सिखाई जाती हैं, तो फ़ायदा लीजिए भाई, सीखिए। यहाँ पर है ना थोड़ा सा जंग लग गया, इसको हमने घिसना है और इसका पूरा सर्किट बनाना है, यानी कि सर्किट को पूरा करना है। जब तक सर्किट पूरा नहीं होगा तब तक आपका हॉर्न प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा। इस चीज़ का आपने विशेष ध्यान रखना है। तो यहाँ पर इस तरीके से ये लगेगा, बट इसको हम थोड़ा सा और मॉडिफाई करेंगे, इसको हम अपने तरीके से सेट करेंगे इसकी कॉइल को, क्योंकि यहाँ पर भी थोड़ा मुझे लग रहा है कि यार कार्बन लगा ही हुआ है। और कभी भी कॉइल इसकी ख़राब हो जाती है तो इसको उखाड़ के इसको निकाल के आप इसमें कॉइल के राउंड गिन लीजिए। एक दो कम ज़्यादा होने से भी काम चल जाएगा, बट एक्यूरेट राउंड देंगे तो आपको बाद में ना कभी शिकायत नहीं मिलेगी। और एल्यूमिनियम कभी ख़राब हो जाती है तो इसकी जगह पर आप कॉपर की दे सकते हैं, ठीक है। तो इस छल्ले को बाहर निकाल के आप कॉइल डाल सकते हैं। और कॉइल कौन सी पड़ेगी, देखिए जो 12 वोल्ट के ख़राब ट्रांसफार्मर है उनकी कॉइल आप डाल सकते हैं, क्योंकि इस कॉइल का जो गे, गेज है ना, वायर गेज है, बिल्कुल उसी के ही बराबर है। भी रिसेंटली मैंने एक 220 वोल्ट का फ़ैन भी रिपेयर किया था, फ्रिज वाला, उसको भी देख लेना, उसमें भी कॉइल की प्रॉब्लम थी, पूरा खोल के हमने उसको बनाया 12 वोल्ट वाला। 220 वोल्ट वाले को हमने 12 वोल्ट का फ़ैन बनाया, देख लेना फिर भी। अब यहाँ पर चलिए सबसे पहले तो ये वायर टूट के अलग हो गई है, इसको हम थोड़ा सा घिस लेंगे, स्क्रैच कर लेंगे। चलिए कटर की हेल्प से देखिए, इसके बाद है ना वायर के बाहर कोडिंग रहती है, इसको छुड़ाना है इस तरीके से, इस तरीके से आप छुड़ा लीजिए। दोस्तों अगर वीडियो लंबी हो रही हो तो आप स्किप करके देख सकते हैं, बट मैं यही कहूँगा कि स्किप मत करना, क्योंकि जो चीज़ सीखना चाह रहे हो टाइम दे दो एक बार, हमेशा के लिए अच्छी नॉलेज ही मिलेगी आपको। फिर दोबारा वीडियो देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा अगर आपके दिमाग में ये चीज़ बैठ गई तो। हम जो चीज़ बताते हैं भाई डिटेल से बताते हैं, हमारे बताने का तरीका हमेशा यूनिक रहता है, इसलिए हम वीडियो लंबी बनाते हैं, क्योंकि हर स्टेप्स को हम फॉलो करवाते हैं बड़े बारीक तरीके से। ये वायर तो लगभग हो गया सही। एक बार इसमें ना हम करंट दे के देख लेते हैं, करंट दे के देख लेते हैं यहाँ पर। चलिए अगर आप देख पा रहे हो यहाँ पे स्पार्क हो रहा है, देखिए स्पार्क हो रहा है और ये मैग्नेट बन रहा होगा। डेफिनेटली ये मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। अभी जैसे मैं इसको वो दूंगा ना तो ये मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। ये देखिए ये मैग्नेट बन गया बिल्कुल। अगर आपको यकीन नहीं हो रहा अभी देखो, ये पकड़ा है मैंने, ये गिर गया, ठीक है। अब देखो ये गिर गया, ठीक है, बिल्कुल वैसे ऐसे रख दे रहा हूँ। फिर अब देखो यहाँ पर ये चिप चिपक जाएगा, ये देखिए गिरेगा ही नहीं, ये देखिए अब गिर गया। कैसे दिखाऊँ आपको, ऐसे दिखाता हूँ ताकि क्लियर भी दिखाई दे, ताकि आपको <laughs> डाउट ना हो। आप कर सकते हो ऐसे प्रैक्टिकल, क्योंकि बहुत लोग हैं ना कमेंट कर देते हैं कि ये तो फेक है। आप प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं, जो चीज़ आपको फेक लगती है ना तो प्रैक्टिकल करके आप देख सकते हैं। ये देखिए जैसे मैं आ, इसका कनेक्शन हटाऊंगा ये गिर जाएगा, ये देखिए आपके सामने है ना, तो ये मैग्नेट की तरह बिहेव करता है। मैंने आपको उसकी थ्योरी पहले बता दी थी, ज़्यादा देर नहीं करना है, ये पार्ट बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है वरना, ठीक है, इसलिए हॉर्न को ज़्यादा देर तक बजाया नहीं जाता, क्योंकि हीट हो गए ख़राब होने के चांस सबसे ज़्यादा रहते हैं। एक चीज़ आप याद कर लो, कभी भी गाड़ी का हॉर्न लगातार आप बजाना मत। चलिए इसको हमने इस तरीके से फोल्ड कर लिया है। अब मैं चाहूँगा कि इसको वैसे सेट करूँ जैसे ऑलरेडी ये सेट था। पहले इसको मैं इस तरीके से इसका पूरा वो बना लेता हूँ भाई, खाँच जैसी बनी हुई थी, ये थोड़ा घिसी भी है। अब यहाँ पर मैं इसको और घिस लिया हूँ थोड़ा सा, और इसको इस तरीके से ना यहाँ पर रख लूँगा ताकि प्रॉपर वो वायर इस पर सटे रहे। इस पर तो सोल्डरिंग होगी नहीं इसके साथ में, क्योंकि भाई ये एलुमिनियम है। तो अब जैसे भाई जुगाड़ करके कंपनी ने लगाया हुआ था वैसे हम इसको जुगाड़ ही करके लगाएंगे, क्योंकि इसमें सोल्डरिंग नहीं हो सकती है। एलुमिनियम के पार्ट में सोल्डरिंग नहीं होती। हाँ, एक एलुमिनियम सोल्डरिंग वो आता है, बट इसमें सोल्डरिंग करने लायक कहीं पे वो नहीं है, तो इसमें ज़बरदस्ती मैं सोल्डरिंग करके वो नहीं करूँगा, क्योंकि ये पार्ट हीट होता है, बाद में सोल्डरिंग करके वो अगर हो जाएगा तो फिर बड़ी दिक्कत और हो सकती है। तो जो चीज़ है बिल्कुल बिल, बिल्कुल क्लियर है। मैं एक बार फिर से देखता हूँ कि यहाँ पर ये कोई दिक्कत तो नहीं कर रहा है, बिल्कुल परफेक्ट है। चलिए इसको हम ऐसे अटैच कर लेते हैं जैसे हमने इसको निकाला हुआ था। चलिए हो गया। इसके बाद में आ, ये वाला पार्ट था, ये वाला पार्ट था इसके बाद में कुछ इस तरीके से, और इसके बाद में था ये वाला पार्ट। देखिए ये पॉइंट है ना और ये पॉइंट है, एक साथ में अटैच थी कुछ इस तरीके से। अब इसकी टेस्टिंग करते हुए वो करेंगे। और यहाँ पर मे बी ये वाला स्क्रू था ना, बड़ा वाला, हाँ ये वाला स्क्रू था, इस पर इस तरीके से लगना है। और यहाँ पर ये था, ये लगाना ज़रूरी है वरना ये पूरा मेटल के कांटेक्ट में आ जाएगा और दिक्कत हो सकती है। और यहाँ पर स्प्रिंग थी, इसके जस्ट नीचे स्प्रिंग थी, और यहाँ पर नीचे से ये कसा हुआ था।
काफ़ी लोग जो पहली बार वर्क कर रहे हो उनको है ना ये चीज़ें याद नहीं होंगी, बट एक एक चीज़ें हम तो यार <laughs> रोज़ वर्क करते तो हमें ये चीज़ें बड़ी याद रखनी पड़ती हैं ताकि ये दोबारा है ना खोलना ना पड़े, इसीलिए। अब इसको हम इस तरीके से लगाएंगे और स्क्रू को कस लेंगे। मुझे लगता है कि यहाँ पर हमने सारे स्टेप्स को फॉलो किया है। चलिए और, और इसको कस लेता हूँ अच्छे तरीके से। अब यहाँ पर, आ, यहाँ पर एक चीज़ देखिए, ये दोनों आपस में है ना इस तरीके से, ये देखिए होनी चाहिए अटैच, जो हमने घिसे हुए थे जिसमें कार्बन लगा हुआ था। अब यहाँ पर हम यहाँ से यहाँ तक की कंटिन्यूटी चेक करेंगे, क्या कंटिन्यूटी आ रही कि नहीं। बिल्कुल परफेक्ट है, अभी कंटिन्यूटी आ रही है। उस समय वो वायर वगैरह मैंने कार्बन लगा था, कंटिन्यूटी। अगर ये पार्ट भी आपका थोड़ा सा नीचे हो जाए तो कंटिन्यूटी नहीं आएगी, याद रखना इसमें कार्बन लगने की वजह से कभी-कभी होता है। अब हम यहाँ पर इसको स्क्रू से कस लेंगे इस तरीके से। याद रखिए ये वायर इसके नीचे दबेगी, ये देखिए इस तरीके से। ये जब, अम, पर्दा इसके ऊपर रहता है वो, अभी मैं आपको इसकी और एक चीज़ और बताऊंगा अच्छी तरीके से, पहले इसको हम देख लेते हैं कस के, फिर चेक करेंगे कंटिन्यूटी। सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप फॉलो करनी है, कोई चीज़ हमने नहीं छोड़नी है। फाइनली कस लिया है। आप यहाँ पर पानी का यूज़ कर सकते हैं छः आठ नंबर के। अभी ठीक है, दोनों बराबर हो गए। अब यहाँ पर क्या है ना, दोनों की कंटिन्यूटी फिर हम चेक करेंगे। इसके पीछे पॉइंट में चेक कीजिए आप, परफेक्ट आ रही कंटिन्यूटी। अब यहाँ पर आ, ये हो गया फॉलो। अब होता क्या ना, आ, इधर पे जैसे मैग्नेट बनता है तो ये पार्ट आपका इधर से टकराता है और ये साउंड जनरेट करता है, क्रिएट करता है, जनरेट करता है, जो भी आप समझिए। तो जैसे है ना ये मैग्नेट बनता है और यहाँ पर साउंड बनाता है। अभी आपको बिल्कुल लाइव दिखाना चाहूँगा, इसको देखिए, और इससे ट्यून करेंगे हम। पहले वैसे बिना ट्यून किए चेक करते हैं, अगर बिना ट्यून किए बिल्कुल परफेक्ट साउंड आ जाए तो बिल्कुल सही है, ठीक है। प्लस माइनस का कोई रोल नहीं होता इसमें, किसी को भी किसी में टच कर सकते हो। ये देखिए अभी स्पार्क कर रहा है, इसका मतलब है कि ये अब प्रॉपरली वर्क करेगा। चलिए पहले हम इस पर अभी, अभी कुछ काम नहीं करेगा, देखिए कोई काम नहीं करेगा। अब इसके ऊपर रखते हैं इसको, अब देखिए साउंड बनाएगा ये।
ये वाइब्रेट हो रहा है, ये देखिए, जैसे मैग्नेट बनेगा तो वाइब्रेट होगा। जैसे वाइब्रेट होता है, इस तरीके से वाइब्रेट होता है, एक सेकेंड, इस तरीके से वाइब्रेट होता है और ये साउंड बनाता है। अभी हमने इसकी सेटिंग नहीं करी है, अभी और सेटिंग करेंगे इसकी। पहले मैं आपको मैं इसको पैक करके एक बार दिखा देता हूँ। चलिए इसको पैक करेंगे हम कुछ तरीके से। हाँ ये देखिए, और ये कुछ इस तरीके से था। अभी हम सिर्फ दो स्क्रू लगाएंगे। कसने के बाद उसको कसना ज़रूरी है। अभी ठीक है, स्क्रू को भी आप है ना एडजस्ट कर लीजिएगा। सुनिएगा, अब इसको ट्यून करेंगे हम। ट्यून करने के लिए इसको थोड़ा सा इसको कसेंगे। ज़्यादा कसने से फिर साउंड बंद हो जाएगा। इसको हम थोड़ा सा ढीला करेंगे और ढीला करेंगे। अब बिल्कुल ढीला करने से साउंड चले जाएगा। तो एक मीडियम बिल्कुल उसको उसमें ही रखना है। चलिए अब अब आपको दिखाता हूँ। देखिए अभी हमने इसमें जोड़ा, अभी कोई भी इसमें स्पार्क वगैरह नहीं है क्योंकि ये बिल्कुल अपने पॉइंट से हट चुका है। अब धीरे धीरे कसेंगे इसको। देखिए थोड़ा सा और कसना पड़ेगा बेहतर साउंड के लिए। ये देखिए जैसे जैसे आप कसते रहेंगे वैसे वैसे उसकी उसको ट्यून मतलब और बेहतर साउंड होता रहेगा। आ, मतलब एक ज़्यादा कसने से और ज़्यादा ढीला करने से ये साउंड इसका चला जाएगा। बाकी एक मीडियम में रखेंगे तो बेहतर साउंड, बाकी तो ट्यूनिंग करना धीरे धीरे आप सीखेंगे। तो इस तरीके से ना हॉर्न को रिपेयर किया जाता है। I hope कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। और एक बाइक का हॉर्न था उसको भी हमने रिपेयर करा था, उसकी वीडियो वन मिलियन क्रॉस हो चुकी है। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट बॉक्स में पिन हुआ वो वीडियो मिल जाएगा। देखिए और सीखिए। प्रतिक्रिया ज़रूर देना कमेंट में। बाकी अपना ख्याल रखिए, टेक केयर।